नीतीश कुमार कल जब सदन में चिल्ला रहे थे कि क्या हो गया, और उसके बाद जब भाजपा के विधायकों को उन्होंने कहा कि तुमको बर्बाद कर देंगे, उसी वक्त अपना गाड़ी स्टार्ट करके हम Chhapra आ गए थे। थोड़ा सा देर हो गया, इसलिए अगले दिन यहाँ पहुंचे हैं। और घर के अंदर से जब रोने की आवाज़ आती है तो हमारे जैसा पत्रकार खूब इमोशन में आ जाता है, लेकिन हमारे प्रोफेशन में कहा जाता है कि आपको इमोशनल नहीं होना है। बाकी शराबबंदी के नाम पर जो ढकोसला हमारी सरकारों ने किया है और जो मलाई चाप रहे नेता जो सत्ता में रहते हैं, उनके बारे में अगर व्याख्या करेंगे तो इन लोगों से बात नहीं कर पाएंगे। वो तेजस्वी यादव जो विपक्ष में हुआ करते थे तब चिल्लाते थे कि बीस हजार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी बन गया है, और वो भाजपा जब सत्ता में थी तो लोगों को मरता हुआ देखती थी। मिला जुलाकर हमारे नेता हमारे लोगों के काम कभी नहीं आते हैं। चचा हमको बोलते बोलते बोले कि अस्पताल में खाली डॉक्टर को लिखने आता है कि रेफर टू सदर अस्पताल। उसके बाद इन्होंने कहा कि मढ़ौरा गए थे ना, मसरक के पीएचसी में डॉक्टर नहीं था, और उसके बाद जब ये अपने प्राइवेट गाड़ी से उनको लेकर Chhapra के सदर अस्पताल पहुंचे तो वहां इनसे कहा गया कि तुम डेटॉल लाओ, इनसे कहा गया कि तुम रुई लाओ।
मसरक।
आंखें इनकी गीली हो चुकी थी। मरने वाले छत्तीस साल के थे। एक सवाल जो इन्होंने पूछा वो कहा कि छोटी सी बच्ची है, उसका पढ़ाई लिखाई कौन देखेगा। इसका जवाब मेरे पास नहीं है, ना मेरे पास कोई पैसा है कि हम इनको दे पाए, लेकिन हमारा जो काम है हम वो काम करने आए हैं। अब इतना ओपनिंग हमको लगता है काफ़ी है। क्या नाम है आपका?
सुमित रंजन सिन्हा।
सुमित रंजन सिन्हा जी, छत्तीस साल के थे।
हाँ, छत्तीस साल के थे।
क्या हुआ? अस्पताल पहले गए, अस्पताल लेकर गए तो क्या हुआ?
पहले अस्पताल लेके गए, कोई डॉक्टर नहीं था।
हम्म,
वहाँ एक कंपाउंडर था, वो एक सुई दिया।
हम्म।
उसके बाद से बोला कि आप सदर लेके भागिए, हमसे ये केस नहीं संभाला जाएगा।
अस्पताल में व्यवस्था था?
कुछ भी नहीं था वहाँ, कुछ ट्रीटमेंट नहीं। शाम को यहाँ कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं है, सब ढकोसला है। और मेरा भाई छटपटा रहा था वहाँ, एम्बुलेंस बोले तो एम्बुलेंस भी नहीं था अस्पताल में। डेढ़ घंटा दो घंटा वेट किए, जब देखे कि भाई का स्थिति खराब हो रहा है तो हम अपने प्राइवेट गाड़ी से सदर अस्पताल भागे। वहाँ जाने के बाद वही डॉक्टर का व्यवस्था, हमसे बोला जाता है डेटॉल लेके आओ, रुई लेके आओ, नाक में जबरदस्ती उसको पाइप घुसेड़ के उसका जान ले लिया सब। हमारे कहने के मतलब है वहाँ पुलिस केवल पूछती है कि कहाँ शराब बिकता है। अरे घर घर में पूछो कहाँ नहीं बिक रहा है शराब।
ये तो यहाँ दो सवाल का जवाब मिला। पहला, मिशन साठ के तहत निर्लज तेजस्वी यादव, जिनको अभी का गोली खाकर अपने बिस्तर पर नाच करना चाहिए, जो कहते हैं कि मिशन साठ के तहत सारे अस्पतालों को ठीक कर दिए, और दूसरा वो निर्लज नीतीश कुमार जो इस बात का दावा करते हैं कि शराबबंदी तो है ही है, तो साहब बता रहे हैं कि हर घर में मिलता है। ये बताइए, पुलिस वुलिस किसी को गिरफ्तार नहीं किया?
किसी नहीं, पुलिस खुद उसमें इन्वॉल्व है, पुलिस ही बेचवाती है।
पैसा लेता होगा सब।
पुलिस अभी नीतीश का एक पॉलिटिक्स देखिए कि जो शराब है तीस लीटर है, तीस दिन का जेल भेजो फिर भेजो, वही काम कर रहा है। जहरीला शराब बना रहा है, बेच रहा है, लोगों का जान ले रहा है, खुलेआम पैसा खा रहा है पुलिस चौकी। उसको क्या मतलब है, किसको छोड़ के गया, किसके घर अनाथ हो गया, क्या गया, उन लोगों को क्या मतलब है। आज तक तीन दिन से ऐसा एम्बुलेंस पर एम्बुलेंस आपको सुनाई दे रहा होगा, लेकिन आज तक प्रशासन ने एक बार दरवाजे पर नहीं आई कि क्या हुआ है। ऐसा प्रशासन होता है।
एक बार दरवाजे पर पूछने नहीं आया कि कैसा है, कैसे मर गया।
नीतीश जी कहते हैं कि दारू मिलता ही नहीं है।
घर घर में मिलता है। यही तो है कि अब पहले बेचवाता था कि एक दुकान था, अब है कि घर घर में है, आपको जाना नहीं है, होम डिलीवरी मिल रहा है।
क्या करते थे वो?
सेल्फ एम्प्लॉय थे, घर में अपना छोटा सा पिकअप गाड़ी है, उसमें चप्पल लेके आ, सेल कर रहे थे मार्केट घूम घूम के।
परिवार को कौन देखेगा उनके?
कोई देखने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं है। अब उसको कौन देखे, छोटी सी बच्ची है।
इन, इनका तबीयत खराब है, मत बोलिए, छोड़ दीजिए इनका तबीयत। चाचा आप कौन हुए उनके?
हम उनके ट्विन ब्रदर के हमारा थर्ड लड़का था वो।
तो अभी कोनो नेता नहीं आया, कुछ मुआवजा का ऐलान नहीं किया गया, परिवार को देखने वाला कुछ नहीं सर,
कोई ना ना ना, काहे को, किस लिए? आप एगो चीज तीन पॉइंट को गौर कीजिए। एक, जब शराबबंदी नहीं था तो इतना लोग नहीं मरता था। जब शराब बैन नहीं था शराब पर, इतना लोग मरता नहीं था। आज शराबबंदी हो गया तो ये तो ड्रामा है एक तरह से। क्यों कि पहले मैंने अब कम से कम आए दिन लोग मर रहा है। कुछ हल, आज आज हल्ला इसलिए हो गया कि मास में लोग मरा है, दस आदमी नौ आदमी।
ज्यादा लोग मर गए।
और वो देखिए, एक ही आदमी डिलीवरी पंद्रह किलोमीटर के अंदर में किया है, चूँकि पंद्रह किलोमीटर के आदमी मरा है।
तो इसका मतलब प्रशासन पैसा लेता है?
इसका मतलब कि प्रशासन फेल है। पुलिस उसको नाका थाना कहीं मिलबे नहीं किया जो गुजरता हो और नहीं पकड़ पाए। इसीलिए ये ड्रामा चल रहा है शराबबंदी पर। शराबबंदी को लेकर के नीतीश सत्ता में आया और हमको बुझाता है कि यही शराब उसको ले डूबेगा। लेकिन शर्म नहीं है यहाँ पर, खाली चिल्लाने से अथी करने से नहीं न होगा। तो क्या घर तो उजड़िए गया।
ये, ये तो घर उजड़ गया।
बताइए, कोई छोट बच्ची है, अब उसका उम्र मुश्किल से तीस बार विधवा का होगा, मुश्किल से अट्ठाईस बरिस से तीस बरिस। बताइए, who will look after? मान लीजिए कि हम लोग हैं, कुछ भी हैं, हम लोग का भी एज हुआ, उसकी दादी का एज हुआ, सबका एज होते गया, उसके बाद उसका लाइफ कौन देखेगा? इसके लिए कभी भी बेशर्मी कर रहा है सब कोई नेता कि जो इतना मुआवजा मिलना चाहिए, नौकरी देना चाहिए औरत को, कुछ भी कह, कुछ भी तो आपको इसके अथी में रखना चाहिए।
ये सब निकाला है सरकार कि हाँ किसी पीने के बाद आपको पाँच हजार फाइन देना है, इतने महीना का जेल। और जो गुजर गया उसको क्या देना है, उसके लिए कुछ है कि नहीं? क्या है उन लोग के लिए? बच्चा अनाथ हो गया, काम खत्म।
नीतीश कुमार इतने निर्लज्ज हैं कि वो कहते हैं कि जो पिएगा वो मरेगा।
निर्लज तो है ही है, उसको आ, आए गांव में देखे, आज के डेट में आए गांव में मार खा के जाएगा वो। जिस तरह से वो धंधा कारोबार के पीछे कर रहा है, धंधा वो कारोबार कर रहा है इसके साथ, पकड़ो पैसा लाओ, पकड़ो पैसा लाओ, सारे थाने को बेकार कर दिया है, सब उसी में लगे हैं। चोरी डकैती अलग हो रहा है, क्योंकि वो लोग खाली नाम कर रहे हैं कि हम लोग दारू पकड़ रहे हैं। दारू तो पकड़ना है नहीं, केवल बेचवाना है, घर घर में दारू बेचवाना है कि तुम बेचो। साले पुलिस यहाँ के इंस्पेक्टर बोलते हैं कि बेचो तुम, हमको पैसा ला के दो महीने का।
चलिए इस पर ही ख़त्म कर दे रहे हैं ताकि आपको इस बात की सनद रहे कि बिहार पुलिस क्या करती है। और वहाँ पटना में बड़े बड़े कोठियों में बैठकर हमारे नेता जब चाय का चुस्की लेते होंगे, एसी सोलह अठारह बीस बाईस पे रहता होगा, आजकल हीटर चलाकर सोते होंगे, तो उनको शायद इस बात का आभास नहीं होता होगा कि किसी जिले के किसी गाँव में एक साथ पूरा गाँव उजड़ जाता है। धन्यवाद।